सब्सक्राइब करें न्यूज 89 चैनल को और बेल आइकन दबाना ना पुलें सबसे तेज सबसे पहले खबरे देखने के लिए धन्यवाद। वीशप का सबसे उच्छा रामन का पुतला फिर से धहन होने के लिए त्यार है। अंबाला चीले के ब्राडा कस्वे में इस पुतले का निर्मान करें चल रहा है। और दो दिनों में ये लोगों के देखने के लिए त्यार होकर खड़ा कर दिया जाएगा। इस पुतले का नाम पांच बार लिमका बुक आफ वर्ल्ड रिकार्ड में दर्च हो चुका है। वीशप के सबसे उच्छे रामन के पुतले के निर्मान पर 25 लागत आती है। वीशप का सबसे उच्छा रामन का पुतला बनाने में 6 महीने से कारियर लगे हुए। इस पुतले को 24 सितंबर से दर्शकों के देखने के लिए खड़ा कर दिया जाएगा। चाट टन वजनी रामन का पुतला विश्व के सबसे उचे रामन का निर्मान कारे अंतिप पड़ापर है। रामलीला कलब बराडा के सदसे इसे अंतिम रूप देने में लगे हुए। जल्द ही यह पुतले का निर्मान कारे पूरा होने के बाद इसे लोगों को दिखाने के लिए खड़ा कर दिया जाएगा। और दिशेरे के मौके पर इसका देहन किया जाएगा। देहन से पाँच दिन पूरो बराडा महुतसव के नाव पर रंगा-रंग कारे करम के बाद रावन के पुतले का देहन किया जाएगा। राम लिला कलब के संस्थापक तजिंदर चोहान ने बताया कि हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी रावन के पुतले की उचाई 210 फुट रखी गई है। इस मौके पर होने वाली आतिश बाजी एको फ्रेंडली होगी। चाट टंग का होगा रावन के पुतले का बजन। इसके निर्मान पर लगबग 25 लाक रुपे का खर्चा है। उन्होंने बताया कि पांच बार लिमका भुक आफ रिकार्ड में ये दर्ज हो चुका है। ये अब की बार जो रावन का पुतला बनाया जारा है इसकी जो लंबाई है वो 210 फिट है। लगबग 6 महीने का टाइम इसके निर्मान में लगता है। और इसमें बनाने में लोहा लगता है और बहां से लगते हैं कपड़ा, रदी कागज, फाइबर गलास और जूट की रसियां वगएरा इसके बीच में यूज होती है इसके निर्मान कारिया के बीच में। नहीं कहीं से नहीं बस तकरीबन 31 साल हो गए मुझे ये काम करते हुए और दीरे जैसे जैसे इसमें हम काम करते रहें वैसे वैसे तजर्वा बढ़ता चला गया उसके तहत ही आज ये इतना बड़ा रावन का पुतला, पबलिक के लिए हम हर साल पेस करते हैं। कारीगर पहले भी ये पुतला नहीं बनाते थे, हम पहले तीन पुतले बनाते थे, कुम करण मेगनाथ और रावन का, जो दो चोटे पुतले उत्ते थे, पलस वो बांस की जो फाड़ने के लिए टीम आती थे उनकी, वो दो नो चोटे पुतले वो बनाते थे और वो बांस ये मेरे अपने स्टाफ के जो बंदे हैं उनके दुआरा और मेरे निर्देशन में मेरी डिरेक्शन के बीच में ही तियार हुआ है हमेशा से इस बड़े पुतले को तियार करने में किसी भी कारीगर का बाहर के का किसी परकार का आँए इसको पांच बार लिम्का बुकाउफ प्रिकार्ड के बीच में दर्ज किया जा चुका है। हमें उसके सर्टिफिकेट जारी किय हूँ है। प्रिकार्ड के बीचार की रिपोर्ट न्यूज एटीनाइट।